श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। प्रस्तुत हथेली एक बड़े बिजनेसमैन की है। इनके कोई सवाल नहीं है और जब सवाल नहीं होते हैं तो विवरण कठिन हो जाता है। तो सबसे पहले बिजनेसमैन है तो हम बुध पर्वत से चालू करेंगे। बुध का पर्वत आकार अच्छा लिए हुए हैं, व्यापारिक बुद्धि बहुत शानदार है और ये जो लाइन है ये बहुत अच्छे वक्ता की लाइन होती है और माहौल को हल्का रखने के लिए जो विट एंड ह्यूमर चाहिए ये यहाँ से मिलता है, नीचे से ये लाइन होती है। तो हर दिल अजीज़ जो होते हैं बातों से लुभाने वाले और बिजनेस बिजनेस का सेंस बहुत अच्छा बता रहा है। बुध का पर्वत इनका शानदार है। एक बार फिर से देख लेते हैं, इनका बुध का पर्वत है और ये छोटी छोटी लाइनें हैं। एक लाइन यहाँ से इनके बेस लाइन को क्रॉस कर गई है। ये बेस लाइन मैं हरे कलर से बना रहा हूँ। ये गलत होता है, इससे व्यापारिक लॉस होता है, ये नहीं होना चाहिए। जब लाइन बढ़ रही होती है वहीं हमें इलाज कर लेना चाहिए। क्रॉस हो गई तो वो तो पक्का हो गया। ऐसे में बिजनेस की हानि को इंडिकेट करता है। और लाइन अच्छी बनी, माफ़ कीजिए, उंगली अच्छी बनी हुई है कनिष्ठा और इस तरफ झुकी हुई है और शतरंज के मोहरे जैसी बनी हुई है। अपनी बुद्धि से ही बहुत पैसा बनाएंगे, केवल बुद्धि से, शतरंज की मोहरे जैसी बनी हुई है। और आप देखेंगे कि ये इसका झुकाव सूर्य की उंगली की तरफ है, जो मैंने नीले कलर से बनाई है। ये सूर्य की उंगली होती है हमारी, जिसको हम रिंग फिंगर भी कहते हैं। इस तरफ झुकी हुई है। तो झुकी होने से क्या होता है कि धन कमाने की लालसा बहुत तीव्र होती है, परम होती है और होनी भी चाहिए। ये बुध का पर्वत भी कह रहा है। इनकी बिजनेस लाइन को देखेंगे अब। बुध का पर्वत बहुत शानदार बना है, मैरिज लाइन भी शानदार बनी हुई है, वैवाहिक सुख भी है। अब इनकी जो बिजनेस लाइन जो आ रही है यहाँ से देखिए, एक तो यहाँ से निकली है और उन्होंने बहुत अच्छा ट्रायंगल बनाया है और ट्रायंगल बहुत शानदार बना हुआ है। और थोड़ा सा हम इनकी सूर्य पर्वत को देखें तो सूर्य पर्वत भी शानदार बना है और यहाँ पे एक मछली का साइन आकार ले रहा है। बहुत बहुत थोड़ा सा ये मुझे फ़ोटोग्राफी में अच्छी हेल्प करते तो मैं इनकी प्रशंसा करता, लेकिन फ़ोटो भी इन्होंने पूरा नीचे से नहीं दिया है। ये बहुत शानदार एक मछली बन रही है, बहुत अच्छा विस्तार है। और यहाँ पे एक ट्रायंगल है, देखिए बहुत अच्छा। और ट्रायंगल जब होता है तो ये जीवन निधि, जीवन की निधि को इंश्योर कर देता है कि व्यक्ति को जीवन में पैसे नहीं कमाना, वो नहीं भी कमाएगा तो भी काम चलेगा, ऐसा कर देता है। लेकिन इसमें खेद की बात है कि ये टूट गया है। देखिए ये वीक पड़ रहा है, और ये मोटी मोटी लाइनों में बिखर गया है। इसको बचाना होगा, इसको पुनर्जीवित करना होगा इनको, तो जीवन में विस्तार मिलेगा। और यहाँ पे जो सूर्य की लाइन है, जो मान सम्मान पाने की इनकी उत्कंठा बहुत है, चाहते हैं कि इनका मान सम्मान हो, उंगली अच्छी पुष्ट है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक लंप बन गया है, ऐसे तीन लंप बने हैं, मैं एक एक करके व्याख्या करूँगा। पहला लंप यहाँ बना है बुध और सूर्य पर्वत के बीच में, ये बहुत बड़ा लंप है, देखिए बहुत बड़ा लंप है ये। तो ये लंप क्या करता है, व्यापारिक हानि करता ही करता है। ये लंप नहीं बनना चाहिए, ये लंप बन रहा होता है उसके पहले ही पहुँच जाना चाहिए। ये ये इलाका जितना प्लेन होगा उतना अच्छा होगा। और कोई एक आध रेखा जोड़ जोड़ रही हो सूर्य को और बुध को, तो बहुत बहुत उम्दा होता है वो। तो यहाँ पे सूर्य पे है, सूर्य पे इसकी एक बहुत अच्छा साइन है, बहुत अच्छी, बहुत बहुत लंबी मछली बनी है। बहुत बड़े रॉयल लोग जो होते हैं उनके हाथ में इस ऐसी मछली बनी होती है। इसको मैं सौ करोड़ से तीन सौ करोड़ के बीच में बोलता हूँ। ये व्यक्ति की वर्थ होती है इतनी, अगर ऐसी मछली बन जाए सूर्य पर्वत पे। अब आइए हम शनि का पर्वत देखते हैं। फ़ोटो थोड़ा सा इन्होंने अच्छी देते तो प्रशंसा करता, मैं बार बार बोलूँगा इनको, थोड़ा सा खेद है मुझे। आ, ये लाइन और ये लाइन और बीच में यह पड़ गया है, तो यहाँ पे जो इनकी इनकम है ये स्टॉप हो रही है। देखिए शनि, ये शनि का पर्वत है। पहले उंगली देख लेते हैं, उंगली सीधी खड़ी है, स्मार्ट है और अपनी स्मार्टनेस से धन कमाने वाले लोग हैं ये। यहाँ पे एक लाइन थोड़ा सा डिस्टर्बिंग है, नहीं ठीक है, उसे फ़ोटो फ़ोटो में वो थोड़ा सा यहाँ मुझे कालापन दिख रहा है। शनि का पर्वत है बहुत अच्छा और पूरा जीवन भर पैसा कमाएंगे और इनके पास रहेगा, लेकिन इनको ये वाला जो यव जो पड़ गया है इसको दूर करना पड़ेगा। ये लाइन देखिए, ये लाइन ऐसी बनी है, यहाँ तक आई है और फिर यव पड़ गया है। तो ये यव वर्तमान परिस्थिति को दिखाता है कि जब वित्तीय संसाधन आपके फेल हो जाते हैं, ये वो वाली स्थिति को दिखाने लगता है। जबकि इनकी लक लाइन बड़ी शानदार बनी हुई है। ये देखिए लक लाइन नीचे से यहाँ से बनी है, उसमें मनी ट्रायंगल बना है, मनी ट्रायंगल भी राहु क्षेत्र को टच कर रहा है, बहुत शानदार होता है। और फिर यहाँ से गई है, फिर यहाँ से मोटी ज़रूर हो गई है लेकिन चली है। और फिर यहाँ पे 55 में आके ये बहुत बड़ा एक प्रोफेशन चालू करेंगे 55 में आके, जो इनको फिर फिर वो वाला प्रोफेशन रहेगा, इनको सब चीज़ चेंज कर देंगे ये 55 में। और ये एक ऐसी जगह पहुँच जाएंगे जहाँ पे इन्होंने कभी सोचा नहीं होगा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा योग बना हुआ है। अब जो थोड़ा सा मैं दुर्भाग्य देख रहा हूँ वो ये है कि राहु की लाइन यहाँ से निकली है। राहु की लाइन क्या होती है, मंगल पर्वत को देख लेते हैं पहले। मंगल पर्वत बहुत शानदार बना हुआ है, लेकिन मैं ऐसे बोलूँगा ना ज़्यादा अच्छा ना ज़्यादा ख़राब।
कर गुजरने की चाह बहुत सारी है और यहाँ पे शुक्र का पर्वत है, तो ये वैवाहिक सुख वगैरह इनको सब मिलेगा जीवन में, सिवाय इसके कि यहाँ पे एक मैं लंप देख रहा हूँ, ये मैं एक लंप देख रहा हूँ। तो शुक्र के पर्वत पे अगर ऐसा लंप बन जाता है तब ये वैवाहिक जीवन को दिक्कत देता है, उसके अंदर वो हम सुख नहीं उठा पाते हैं, कहीं फैमिली में अनबन होती है और ये शारीरिक कमजोरी को भी दिखाता है। और क्योंकि शारीरिक कमजोरी मुझे यहाँ भी दिख रही है, क्योंकि शुक्र का पर्वत यहाँ पे जब यहाँ पे गड़बड़ होता है तो व्यक्ति में मोटिवेशन की दिक्कत होती है, मोटिवेट नहीं हो पाता है। जबकि इनका चंद्र का पर्वत बहुत शानदार बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? क्योंकि यहाँ से देखिए इस मंगल से या या शुक्र जो मैंने नीचे बनाया, इन दोनों पर्वत से कोई लाइन अगर निकल के मध्य क्षेत्र में जाती है वो राहु की लाइन कहलाती है, जो लाइफ लाइन को काटती हुई निकलती है उसे हम राहु की लाइन कहते हैं। अब एक राहु की लाइन यहाँ से ट्रायंगल में गई है, आगे बढ़ी है, आगे बढ़ी है और इसने चंद्र पर्वत को टच कर लिया है। मन की शक्ति बहुत प्रबल है, मन की शक्ति से कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं मन की शक्ति से। और ऐसे लोग अगर कोई मंत्र का उच्चारण करें तो उसमें वो पैसे पैसे कमा जाते हैं, क्योंकि इनके पास मन की शक्ति होती है, ये भगवान को जगाती है। और राहु राहु की लाइन से जुड़ गई है, राहु के, राहु राहु और चंद्र का योग हो गया है हथेली में, क्योंकि राहु की लाइन क्रॉस करके किसी पर्वत पे पहुँच जाए तो उस पर्वत को वो बहुत अच्छा प्रभाव देती है, एक हज़ार गुना अच्छे गुणों से लैस कर देती है। तो ये मन की शक्ति तो मैं बोलूँगा इनके पास बहुत बहुत अच्छी है। और यहाँ पे लक लाइन जा रही है, फिर यहाँ पे देखिए वीक पड़ गई। क्यों पड़ गई है? क्योंकि यहाँ से यहाँ से भी देखिए राहु की लाइन, यहाँ से भी राहु की लाइन, यहाँ से भी राहु की लाइन, ये सब दिक्कत है जीवन में। और 21 साल से ये 21 साल से देखिए जीवन में ये इनकी लाइफ लाइन है, और 21 साल से जीवन में बहुत सारा लंबा लंबा खेल खेला है इन्होंने। देखिए बहुत सारी तकलीफ़ पाई है, और ये कब तक पाई है इन्होंने? करीब पैंतीस तक, पैंतीस तक मैं समझ रहा हूँ कि यहाँ पे पैंतीस तक इन्होंने बहुत कष्ट पाया, पैंतीस अड़तीस साल तक। अब उनके जीवन में थोड़ा सा अच्छा ठहराव आया है, लेकिन यहाँ छोटी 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 दिक्कतें हैं, क्योंकि यहाँ डॉट है लाइन पे, छोटी छोटी दिक्कत हैं। लेकिन ये एक बहुत इनकी उम्र होनी चाहिए, मैं समझता हूँ करीब सैंतालीस अड़तालीस साल होनी चाहिए। तो अभी तो उनको कोई ऐसा दिक्कत नहीं है जीवन में, लेकिन इन्होंने बहुत दुख उठाया है जीवन में, अपने जवानी के समय में बहुत दुख उठाया है। और वो दुख उठा के फिर ये लिख और, और अपने लक से ये आगे भी बढ़े हैं, धन भी कमाया है। धन इसलिए कमाया है क्योंकि एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूं कि धन क्यों कमाया है इन्होंने। ये राहु का पर्वत है, ये राहु का पर्वत है और यहाँ पे मछलियाँ बनी हुई हैं, देखिए। यहाँ पे एक ब्लॉक बना हुआ है। ये ये राहु के पर्वत पे बना हुआ है। तो ये तो करोड़ों के अरबों के लेन देन वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, लेकिन हुआ क्या है, इनके भाग्य को दुर्भाग्य हो गया है। यहाँ से जो राहु की लाइनें जा रही हैं, देखिए बहुत छोटी, बहुत बहुत सारी लाइनें हैं। यहाँ से काट रही हैं, यहाँ से काट रही हैं, यहाँ से। एक लाइन तो कबाड़ा कर देती है जीवन का, यहाँ तो बहुत सारी लाइनें हैं। और एक जो सबसे जो बहुत ज़्यादा दुर्योग मैं देख रहा हूँ कि एक राहु की लाइन यहाँ से चली है और आगे बढ़ के इसने बीच में यव बना लिया है, ये यव और कठिन हो गया है। ये जीवन को बहुत कठिन कर देता है। वर्तमान परिस्थिति में ये दिख रहा है और ये जीवन को थोड़ा सा जटिल करता है। और अब अब आगे देखते हैं हार्ट लाइन को। तो हार्ट लाइन में देखिए ट्वेंटी वन तक ये अच्छे हैं, फोर्टी सेवन, फोर्टी एट यहाँ पे इनको दिक्कत चालू हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे फोर्टी एट, फोर्टी नाइन के आसपास देखिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा यव बन गया है यहाँ पे, और यहाँ से राहु की लाइन इसमें घुस गई है आके। देखिए यहाँ से राहु की लाइन निकली है और यहाँ से आके और इस पर्वत में घुस गई है। और ये ये राहु की लाइन, अभी इसको बहुत संभल के रहने की ज़रूरत है। अभी इनको अभी इनको दस साल बहुत संभल के रहने की ज़रूरत है। ये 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 जातक ध्यान से सुन लें कि अभी दस साल इनको बहुत, क्योंकि अभी आगे जो आगे जो आगे जो यव पड़ रहा है इनकी हेल्थ हेल्थ की लाइन में बहुत बहुत तकलीफ़ देने वाला है। बहुत लंबा यव है, कठिन परिस्थिति है। और हम क्या देख सकते हैं जो बेस्ट है इनके हाथ में, तो इनके पास धन है लेकिन अभी बहुत दिक्कत है। इनके हाथ में मंदिर बनाने का योग है एक, इनको मंदिर तुरंत बना लेना चाहिए। इनके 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 मन में है कि मैं एक मंदिर बनाऊं, और ऐसे व्यक्ति अपने पराक्रम से मंदिर बनाते हैं। इनका जो सपोर्ट लाइन था, देखिए कोई इनका ये जो सपोर्ट लाइन है इनकी गॉड लाइन, हम इसे कहते हैं संजीवन लाइन, मंगल लाइन, ये भी ये यहाँ पे अच्छी है, बीच में फिर थोड़ा सा वीक हो गई है, यहाँ से चली है। इनके जीवन में अभी सपोर्ट भी नहीं है। अभी है एक एक सपोर्ट है इनके जीवन में, एक सपोर्ट है इनके जीवन में, क्योंकि ये काफ़ी लंबा भी चलेगी और अभी मिड एज तक भी चलेगी आगे, तो ये बहुत अच्छी सपोर्ट है इनके जीवन में, सपोर्ट है, कोई है इनके पीछे। अब जो सबसे डिस्टर्बिंग है, जो केतु के पर्वत पे आके क्रॉस हो गया है। अब केतु का पर्वत हालांकि मैं नीचे तक नहीं देख पा रहा हूँ, लेकिन केतु के पर्वत पे क्रॉस बन गया है, जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। तो हम कहेंगे कि राहु की कुछ लाइनों ने यहाँ पे यव बना लिया है और शनि के पर्वत पे यहाँ यव बन गया है। तो एक तरीके से ये पूरी वायु की पट्टी जो है, ये वायु की पट्टी, इसे वायु की पट्टी कहते हैं, क्योंकि शनि भी वायु तत्वों में आते हैं, राहु भी वायु वायु तत्वों में आते हैं और केतु भी वायु तत्वों में आते हैं। तो वायु तत्व के कारण ये पूरी वायु की पट्टी गड़बड़ हो गई है। और ये जो यव पड़ गया है, ये यव जो आने इसमें पड़ा है, जो अभी दिख रहा है, जो अभी दिख रहा है 48 49 के आसपास। तो ये या तो ब्रेन या तो लंग्स या किडनी या लीवर इनको क्षति पहुंचाता है ऐसा। तो इससे बहुत सावधान रहना चाहिए। मैंने इसको स्टडी में पाया है कि जिन लोगों के हाथ में ऐसे योग बने हुए हैं, जो शुगर पेशेंट होते हैं, जो ब्रेन स्ट्रोक के पेशेंट होते हैं, वो उनके हाथ में ऐसे लंबे लंबे योग होते हैं। तो ये बहुत थोड़ा सा इनको यहाँ संभलना चाहिए। इनको इनको करना क्या है, एक मिस्टिक क्रॉस भी इनके पास में एक अच्छा बना है, लेकिन वो मिट रहा है। इनको केवल ये इस चीज़ का इलाज करना है, यहाँ पे करना है, और ये जो क्रॉस बन गया है, और किससे होगा, मन की शक्ति और गुरु की शक्ति। गुरु का मैं मैं गुरु के पर्वत को भी ठीक ठीक बोलूँगा, है ना। हालांकि लंप बना है तो ये पारिवारिक समस्याओं को और पारिवारिक चिंताओं को दिखाता है, बच्चों की चिंताएं, ये सब दिखाता है। महालक्ष्मी योग बना हुआ है, पैसा तो कमाएंगे, ब्लॉक्स बने हुए हैं, पैसा तो कमाएंगे। बाकी इन्होंने जीवन में दुख बहुत बहुत उठाया है। और ये हथेली मेरे पास काफ़ी लंबे समय बाद आई है, तो बल्कि पहले आती तो मैं इनको बहुत अच्छा उपाय दे देता। मैं कोशिश करूँगा कि इनका उपाय मैं जल्दी से जल्दी करूँ। इसी आशा के साथ मेरा मूल्यांकन आप सभी को पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।